स्वागल दोस्तों आपका इस वीडियो में इस वीडियो में आईए हम आएम में इस इंपर्टन कोशन को यह आप डिसक्स करेंगे उमिद करते हैं कि इन सारे कोशन को आप कर पाएंगे आपका फहरा सवाल बहुत काल में किसे छोड़कर सभी को सिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था चंडालों को सिक्षार्थियों को यह और भी दोनों को यह इन में से कोई नहीं तो बहुत काल में किसे छोड़कर सभी को सिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था आपका सही जवाब हो जाएगा चंडालों को या आपका सही जवाब हो जाएगा अगला सवाल बारवी से अठारवी सताब्दी तक की ओधी को किसकी संग्या दी जाती है बारवी से अठारवी सताब्दी तक की ओधी को किसकी संग्या दी जाती है मध्यकाल आधुनिक काल पहुत काल या सभी इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा मध्यकाल बनारस संस्कृतिक कॉलेज की अस्थापना 1791 में किस ने की थी लॉड मेकाले ने जोनाथन डंकन ने लॉड डलहोजी ने या कैनिंग ने की थी तो बनारस संस्कृत कॉलेज की अस्थापना 1791 में किस ने की थी इसका सही जवाब हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा ड किस वर्ष इस इंडिया कमपनी ने सैचीक आग्या पत्र जारी किया था 1501, 1505, 150813 या 1865 आपका सही जवाब हो जाओगा बच्चो आपका सही जवाब हो जाओगा 1509,183 लॉट मेकाले के वीबरल पत्र को कब प्रस्थूत किया गया जनवरी 1819, फुदु फरवरी 1825, दो मार्च 1830, या दो फरवरी 1835 तो इसका सही जवाब हो जाएगा 2 फरवरी 1835 लॉड मेकाले ने अपने वीवरण पत्र 1813 के आग्या पत्र को किस धारा की व्याख्या करी लॉड मेकाले ने अपने आग्या पत्र में किस धारा की व्याख्या करी धारा 33 की धारा 33 की धारा 33 की तो किस धारा की व्याख्या करी थी लॉड मेकाले ने आपका सही जवाब हो जा मतारा 43 की मेकाले के वीवरोण पत्र को किसके दौरा स्विकृति परदान की गई Lord Attenberoo Lord Kenning Lord William Banting दरानी विक्टोरिया जर्णी जब लॉड मेकाले ने वीवरोण पत्र अपना जारे किया था उससे स्विकार किसने किया था आपका सही जवाब किस वर्ष को आधुनिक भारत सिक्षा की किसोरा आवस्ता की संग्या परदान की जाती है इसका सही जवाब हो जाएगा अठारा सो तिरपन या अठारा सो पचास इसका सही जवाब हो जाएगा अठारा सो तिरपन वुट का खोशना पत कब प्रस्तुत किया गया वुट का घोशनापत कब प्रस्तुत किया गया इसका सही जवाब हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा विश्व विद्याले सिक्षा आयोग 1948 को किया कब किसकी अध्यक्षता में गठित किया गया था डॉक्टर सरोपली राधा कृष्णन जी के डॉक्टर भीम राव अमबेटकर जी के डॉक्टर राजेंद परसाद जी के या डॉक्टर जवाललाल नहरू जी के आपका सही जवाब हो जाएगा बच्चो आपका सही जवाब हो जाएगा कि डॉक्टर सरोपली राधा कृष्णा आपका किस आयोग को मुदालियर आयोग के नाम से भी जाना जाता है विस्वी जाले सिक्षा आयोग, मादमिक सिक्षा आयोग, राष्ट्री सिक्षा आयोग या इन में से कोई नहीं तो आपका सही जवाब हो जाएगा किस आयोग को मुदालियर आयोग के नाम से जाना जाता है तो आपका सही जवाब हो जाएगा बच्चो माधिमिक सिक्षा आयोग को ही मुदालियर आयोग के राम को जाए मादिमिक सिक्षा आयोग का गठन कब किया गया मादिमिक सिक्षा आयोग का गठन कब किया गया मादिमिक सिक्षा आयोग का गठन कब किया गया मादिमिक सिक्षा आयोग का गठन किया गया था अध्यक्ष कौन थे मुदालियर आयोग के अध्यक्ष कौन थे डॉक्टर विनय स्वामी मुदालियर डॉक्टर विनोबा भावे डॉक्टर लक्ष्मर्स्वामी मुदालियर डॉक्टर राजिन्द परसाद तो मुदालियर आयोग के अध्यक्ष कौन थे मुदालियर आयोग क कि आध्यक्श्षिक टें डॉक्टर स्वामी लक्ष्मर्स्वामी मुदारियरO कि राष्त्य आयोक का गठन कब हुआ? राष्ट्य शिक्षा आयोक का गठन कब हुआ? counting 1960, Whenılmış 11 उनुनाइं 1962 14 मइ religious 48 में 1964 में तो राष्ट्य सिक्षा आयोग का गठन कब हुआ था इसका सही विकल्ब क्या हो जागा 14 जुलाई 1964 कब हुआ था 14 जुलाई 1964 तो 64 रास्ट्रे सिक्षा आयोग का अन्य नाम क्या है रास्ट्रे सिक्षा आयोग का अन्य नाम क्या है रास्ट्रे सिक्षा आयोग का अन्य नाम है आप्शन आपके मुदालियर आयोग परसाद आयोग बॉस आयोग या कोठारी आयोग तो रास्ट्रे सिक्षा आयोग के अन्य में गठी थुआ था राश्टी सिक्षा आयोग डिडी एस को ठारी की राश्टीज निती 1968 में कितने आधार बुच्छ सिधानतों कि इसको अस्थापित किया गया 10 17 30 19 राष्ट्य सिख्छा नीती 1968 में कितने आधार बुच्छ सिधानतों को अस्थापित किया गया 10 17 30 या 19 तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपके सत्रा किस शिक्षानीती में साचिक ढाचे को 10 प्लस 2 प्लस 3 के रुप में स्विकर किया गया 1979 राष्ट्य सिख्छनीती 1986 और राष्ट्य सिख्छानीती 1968 तो इसका सही विकलफ हो जागा राष्ट्य सिख्छनीती 1968 तो 1986 की घोशना किस प्रधानमंत्री के द्वारा की गए थी राजीव गाधी जी इंद्रा गाधी जी ज्यानी जैल सिंग जी पीवी नरसीमा राउची के द्वारा तो 1986 के समय किसकी कौन थे अब भारत देश के प्रधानमंत्री तो भारत देश के प्रधानमंत्री थे गाधी जी राष्ट्य सिक्षनिती 1986 की कार्य योजना नामक दस्तावेज कब प्रकासित किया गया उन्नित मैं आपका सही जवाब हो जागा राष्ट्य सिक्षनिती कार्य योजना कब प्रकासित की गई थी नवंबर 1986 में यह प्रकासित की गई थी